Hello students, welcome to our YouTube channel BROKEN BONDAGE। और आज हम करने जा रहे हैं एट्थ क्लास के इंग्लिश की जो सप्लीमेंट्री बुक है जिसका नाम है इट सो हैपेंड, और उसका सेकंड लेसन जिसका टाइटल है Children At Work, वो करने जा रहे हैं। ठीक है, मीन बच्चे काम पर जो टाइटल है वो शो कर रहा है। इस पूरे लेसन के अंदर आप देखेंगे कि एक ग्यारह साल का लड़का है जिसका नाम Velu है और वो घर से भाग जाता है। घर से क्यों भाग जाता है? क्योंकि उसके पिताजी बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं और वो और जो उसकी बहनें जो पैसे कमा कर लेकर आते थे उनके पिताजी वो पैसे उनसे हर रोज़ छीन लेते, शराब पर उड़ा देते और उनकी पिटाई करते। तो Velu ने डिसाइड किया कि वो घर से भाग जाएगा और एट लास्ट वो घर से भाग जाता है। अब वो कहाँ जाता है, क्या करता है, ये पूरा हम इस लेसन में अब पढ़ने वाले हैं। ठीक है, ये बच्चे जो हैं वो घर से भागते क्यों हैं उसके बारे में बता रखा है। बिफोर you read, पढ़ने से पहले देखिए क्या रीजन होते हैं। There are many reasons why childrens have to work. ऐसे बहुत सारे कारण हैं जिनकी वजह से बच्चों को काम करना पड़ता है। सम हेल्प दियर फैमिली, कुछ बच्चे जो हैं वो अपने परिवार की मदद करते हैं। मेक ए लाइवलीहुड, लाइवलीहुड का मतलब होता है आजीविका, ताकि क्या कर सके वो कुछ आजीविका कमा सके। अदर्स, कुछ बच्चे who run away from unhappy homes, जिनका घर में मन नहीं लगता या फिर उनके साथ में हर रोज़ लड़ाई झगड़ा होता है, नीड टू, वो भी घर से भाग जाते हैं, तो उनको भी क्या करना पड़ता है, नीड टू सपोर्ट देमसेल्फ, अपना खुद का पालन पोषण करने के लिए काम करने की ज़रूरत पड़ती है। Children who have to work can not go to school, और वो बच्चे जो काम करते हैं तो वो स्कूल नहीं जा सकते। And play like other children of their age, और अपने ही उम्र के बच्चों के साथ में वो खेल भी नहीं पाते। ऐसे बहुत सारे रीजन हैं। अब देखिए फर्स्ट पार्ट स्टार्ट होता है स्टोरी का। Velu an eleven year old boy, Velu जो ग्यारह साल की उम्र का लड़का है, रन्स अवे फ्रॉम होम, घर से भाग जाता है। He wanders around for hours, कई घंटों तक वो इधर उधर घूमता रहा। Before getting on a train, जब तक कि उसे ट्रेन नहीं मिल गई, एक गाड़ी नहीं मिल गई जो उसको कहाँ लेकर जाती, चेन्नई, विदाउट ए टिकट, और वो भी बिना टिकट के। ठीक है, वो इधर उधर कई घंटों तक घूमता फिरता रहा जब तक कि उसे चेन्नई जाने वाली गाड़ी नहीं मिल जाती है, और वो भी बिना टिकट के। टायर्ड एंड हंग्री, भूखा भी था, थका हुआ भी था। ही डज नॉट नो, और उसे नहीं पता था वेयर टू गो, कि जाना कहाँ है। एंड when a stranger, और जब एक अजनबी ने एट द स्टेशन, स्टेशन के ऊपर shout a words of welcome, चिल्लाकर उसका स्वागत किया वहाँ पर। ठीक है, जब, जब वो स्टेशन पर उतरा तो वहाँ पर कोई अजनबी उसे मिलता है और वो उसको चिल्लाकर क्या करता है, उसका स्वागत करता है। अब स्टोरी स्टार्ट होती है। When the Kanyakumari Express pulled in at Chennai Central, जब कन्याकुमारी एक्सप्रेस, ये उस ट्रेन का नाम है जिस गाड़ी में वो Velu बैठा हुआ था, पुल्ड इन का मतलब होता है पहुंचना। जब ये Kanyakumari express Chennai central station पर पहुंचती है, it took Velu some time to get off, Velu को थोड़ा सा समय मिल जाता है नीचे उतरने का। गेट ऑफ का मतलब था नीचे उतरना। When he finally stood on the platform, और जब वो प्लेटफॉर्म पर खड़ा था, his felt his legs felt wobbly, और उसकी जो टांगे थी उसे क्या लग रहा था, जैसे वो लड़खड़ा रही है उसकी टांगे, सेकी टाइप की लग रही थी, मतलब हिल रही थी। As if he was still on a moving train, और उसे ऐसा लग रहा था मानो वो अब भी चलती हुई गाड़ी में ही सवारी कर रहा है। ओए आउट ऑफ the way, चलिए रास्ते से हटिए। ए पोर्टर, एक कुली वहाँ पर, went by with a loaded trolley, जिसका सामान जो ट्रॉली थी वो सामान से लदी हुई थी, वो वहाँ से गुजरा। Velu जंप्ड असाइड, Velu उछल कर एक तरफ हो जाता है। He sat on a bench on the platform, और प्लेटफॉर्म पर जो बेंच डली हुई होती है उनमें से एक बेंच के ऊपर Velu बैठ गया। Putting his small bundle down, और अपना छोटा सा जो बंडल जो पोटली अपने साथ में लेकर आया था वो उसने नीचे रख दी। In all his eleven years, अपने सारे ग्यारह सालों के दौरान, क्योंकि उसकी एज कितनी थी यहाँ पर पहले ही बता रखा है, and in eleven year old boy, एक ग्यारह साल का लड़का, तो अपने ग्यारह सालों के दौरान he had never seen so many people, उसने आज से पहले इतने ज़्यादा लोग नहीं देखे थे। Except once a year at the fair in his village, के सिवाय जो उनके गांव में एक मेला भरा करता था साल में एक बार, तो वहाँ पर उसने कभी कभार इतनी भीड़ देखी होगी, इसके अलावा उसने अपने जीवन में इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं देखी थी। पीपल वाक्ड बाई, लोग चल रहे थे इधर उधर, बम्पिंग इनटू हिम, और ऐसा लग रहा था जैसे उसके अंदर घुसे जा रहे हैं, उसके ऊपर चढ़े जा रहे हो, विद their suitcase, अपने सामान के साथ। ए वॉइस अनाउंस्ड, और जैसे कि आपको रेलवे स्टेशन का पता ही होता है, एक जो आवाज़ थी वहाँ पर अनाउंस की जा रही थी, something on a loud speaker, किसके अंदर से, लाउड स्पीकर के अंदर से बोली जा रही थी। नियर हिम, और उसके पास में ही एक ग्रुप ऑफ पीपल, एक लोगों का समूह, सेट ऑन, बैठा हुआ था, दियर लगेज, अपने सामान के ऊपर। Looking at a TV hanging from the roof, और किसकी तरफ देख रहा था, उस टीवी की तरफ देख रहा था जो छत से किसी चीज़ के सहारे से नीचे लटका हुआ था। The noise was terrible, और जो शोर शराबा था ना वो बड़ा ही भयानक था, मतलब कंफ्यूजिंग था, बहुत ज़्यादा शोर शराबा वहाँ पर था। Velu put his head down on his knee, क्या किया Velu ने, अपने सिर को अपने घुटनों के ऊपर रख लिया। फीलिंग मिजरेबल, बड़ी ही दयनीय उसे स्थिति लग रही थी, बड़ा दयनीय फील कर रहा था वो, महसूस कर रहा था। एंड एग्जॉस्टेड, और बहुत बुरी तरह से थका हुआ था। Exhausted mean tired, very tired, बहुत ज़्यादा थका हुआ होना। He had run away from his village, और वो अपने घर से भाग गया था। टू डेज अगोज, दो दिन पहले उसने अपना गांव छोड़ दिया था, घर छोड़ दिया था, भाग गया वहाँ से। For two days he had eaten nothing, और पिछले दो दिनों से उसने कुछ नहीं खाया था। बट सम पीनट, हाँ उसने कुछ मूंगफली खाई थी, and a piece of jaggery, और एक गुड़ का छोटा सा टुकड़ा खाया था। जैगरी मतलब गुड़ और पीनट मतलब मूंगफली।
इन his bundle, और जो पोटली वो अपने साथ में लेकर चला था, he carried a shirt, a towel and a comb. उसने क्या क्या डाल रखी थी? एक शर्ट डाल रखी थी अपनी, उसमें एक तौलिया था और उसके साथ साथ एक कंघा भी उसने अपने पोटली में रख रखा था। He had walked for most of the first day to Kannur, और वो कानौर पहुँचने के लिए लगभग पूरे दिन, जब वो पहले दिन घर से भागा तब पूरे दिन चलता रहा, पैदल चलता रहा और वो कानौर पहुँचा। And then got on the train to Chennai, और वहाँ से वो गाड़ी में सवार हो जाता है, जो गाड़ी कहाँ आ रही थी? चेन्नई आ रही थी। Velu had no money for a ticket, Velu के पास में पैसा नहीं था टिकट खरीदने का। बट लकीली, पर किस्मत देखिए उसकी, the ticket collector did not come to the unreserved compartment. पर जो टिकट कलेक्टर होता है, जो टिकट चेक करता है, वो नहीं आया जो अनारक्षित डब-, डब्बा था गाड़ी का, जहाँ पर वेलू सवारी कर रहा था जिसमें बैठकर, तो वहाँ पर टिकट चेक करने वाला किस्मत से नहीं आया, तो वो बच जाता है। He had tried to sleep on the floor near the door, और जिस डब्बे में वो सवारी कर रहा था तो उसने दरवाजे के नज़दीक ही सोने की भी कोशिश की फर्श के ऊपर। A group of man next to him, और एक आदमियों का जो ग्रुप था, दल था, जो उसके आगे बैठा हुआ था, हैड प्लेड कार्ड्स, वो क्या कर रहे थे? कार्ड खेल रहे थे, मीन ताश खेल रहे थे। एंड शाउटेड ऑल नाइट, और पूरी रात चिल्ला रहे थे। ए what new to town, ए क्या इस कस्बे में आप नए हो? Called out a rough voice, एक रूखी सी आवाज़ उसे सुनाई देती है। कब सुनाई देती है? जब वो स्टेशन पर बैठा हुआ था बेंच के ऊपर, अपने सिर को घुटनों पर झुकाए हुए। Velu opened his eyes, Velu अपनी आँखें खोलता है क्योंकि उसने अपने सिर को कहाँ झुका रखा था? घुटनों पर झुका रखा था। There was a lot of, there were a lot of people standing around, बहुत ज़्यादा लोग उसके चारों तरफ खड़े हुए थे। But nobody was looking at him, पर उसकी तरफ कोई नहीं देख रहा था। मीन उनमें से किसी ने उसको नहीं पुकारा। हेयर ए, फिर आवाज़ आती है, अरे यहाँ पर। ही टर्न राउंड, वो मुड़ जाता है। Behind him was a girl around his own age, और उसके पीछे उसी की उम्र की एक लड़की उसे दिखाई देती है। Wearing a long banian that came down to her knees, और उसने क्या पहन रखी थी? एक लंबी सी बनियान पहन रखी थी जो उसके घुटनों तक आई हुई थी। Her hair was stiff and brownish, और उसके जो बाल थे ना वो काफ़ी सख्त हो चुके थे। स्टिफ का मतलब कठोर, अकड़ना या सख्त होना, तो उसके जो बाल थे वो काफ़ी कठोर या सख्त थे। एंड ब्राउनिश, और भूले भूरे रंग के हो चुके थे। And she had a huge sack on one shoulder, और उसके एक कंधे पर क्या था? एक बड़ा सा सैक का मतलब होता है बोरा, एक बड़ा सा बोरा था। She was picking up dirty plastic cups from the floor, और वो क्या कर रही थी? जो गंदे प्लास्टिक के कप जो फर्श के ऊपर गिरे हुए थे वो उनको पिक कर रही थी, उठा रही थी। एंड स्टफिंग देम, और उनको ठूस रही थी।
इनटू हर सैक, अपने बोरे के अंदर। Why is she calling me, वो मुझे क्यों पुकार रही है? थॉट वैलू, वैलू ने सोचा। And why is a girl wearing a banian, और एक लड़की ने बनियान क्यों पहन रखी है? No need to stare stupidly, what is your name. मूर्खता से घूरने की ज़रूरत नहीं है। स्टेयर का मतलब होता है घूरना, स्टूपिडली का मतलब होता है मूर्खता से, ठीक है ना। मतलब इतना पागलों की तरह घूरने की ज़रूरत नहीं है। नाम क्या है तुम्हारा? वैलू आंसर देता है। कौन देता है आंसर? मटर्ड। मटर्ड का मतलब होता है बुदबुदाना। हल्के से बुदबुदाता हुआ वैलू कहता है कि मेरा नाम वैलू है। लुकिंग अवे, और वो कहीं दूर देख रहा है। सो मिस्टर वैलू, तो श्रीमान वैलू, सेड the girl, लड़की ने कहा, लुकिंग एट his bundle, उसकी पोटली की तरफ देखते हुए, रन अवे फ्रॉम होम, क्या घर से भागे हो? Velu did not answer, Velu ने उत्तर नहीं दिया। He did not want to tell some strange girl, क्योंकि वो नहीं चाहता था किसी अजनबी लड़की को बताना what he had done, कि उसने क्या किया है। He had run away because he could not stand his father. अब यहाँ पर रीजन है कि घर से वो भागा क्यों। वो कहता है ही, मतलब वो मन में यहाँ पर जो राइटर है वो बताना चाहता है, he had run away, वो घर से इसलिए भाग गया क्योंकि he could not stand his father beating him for one more day, क्योंकि वो अपने पिताजी से एक और ज़्यादा दिन नहीं पिटना चाहता था। His father would snatch away, और उसका पिताजी क्या कर लेता, स्नैच का मतलब होता है छीन लेना, उसका पिताजी वो सारा पैसा छीन लेता, ऑल the money, वो पैसा, Velu and his sister earn, जो वैलू और उसकी बहनें कमाते, and spend it on drink, और किस पर खर्च कर देते उसके पिताजी, जो शराब होती है उसके ऊपर वो सारा पैसा खर्च कर देते। Don't think I don't know, ये मत सोचना कि मुझे नहीं पता है। This place is full of children like you, ये जगह तुम्हारे जैसे बच्चों से भरी पड़ी है। So what are you going to do here, तो तुम यहाँ क्या करने जा रहे हो? बिकम रिच, क्या अमीर बनने के लिए आए हो यहाँ पर? She sat down next to him, और वो उसके पास में आकर बैठ जाती है। वैलू शिफ्टेड, और वैलू क्या करता है, खिसक लेता है, अवे थोड़ा सा दूर, स्लाइटली हल्का सा, ठीक है। तो क्या कर लेता है, जैसे ही वो उसके पास में बैठती तो थोड़ा सा खिसक जाता है। He felt hunger pinching him, अब भी उसे भूख लग रही थी और भूख भी चुभन वाली थी। पिंच का मतलब होता है चकोटी काटना या फिर चुभना। भूख अब भी उसके पेट में चुभ रही थी। And pressed his stomach with a grimace, और उसने अपने पेट को दबा लिया मुंह बनाते हुए। जैसे ज़्यादा दर्द होता है तो चेहरे के भाव बदल जाते हैं, तो ग्रीमेस का मतलब होता है मुंह बनाना, दर्द से मुंह बनाना। हंगरी, भूखे हो क्या, भूख लगी है? आस्क the girl, लड़की ने पूछा। You won't get food by sitting here gloomily. Gloomily का मतलब होता है उदासी से। यहाँ उदास होकर बैठने से तुम्हें भोजन नहीं मिलेगा। मेकिंग फेसेज, और ना चेहरा बनाने से।
I can find some if you want, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए कुछ ढूंढ सकती हूँ। She picked up her sack, उसने अपना बोरा उठा लिया। And started to walk away, और वहाँ से चलना शुरू कर देती है। Velu stayed on the bench, Velu उसी बेंच के ऊपर ठहरा रहा। What should he do, उसे क्या करना चाहिए? Should he follow this girl, क्या उसे उस लड़की का पीछा करना चाहिए? Where was she going to take him, वो लड़की उसे कहाँ लेकर जा, जा रही है? She was disappearing into the crowd, और वो लड़की जो वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ थी उसमें अदृश्य होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि लोगों की भीड़ में कहीं ना कहीं वो गुम हो जाएगी जल्दी ही। So he had to make up his mind quickly, इसलिए उसे जल्दी से फैसला लेना था कि उसके, उसको उसकी लड़की के पीछे चलना है या नहीं चलना है। ऑल राइट, ठीक है, ही डिसाइडेड, उसने निश्चय कर लिया, भाई ठीक है उसके पीछे ही चलते हैं। Anyway I have no idea where to go, वैसे भी मेरे पास में अभी कोई विचार नहीं है कि मुझे कहाँ जाना है। ही जम्प्ड अप, वो उछल कर उछलता है एंड रन आफ्टर हिम, और उसके पीछे दौड़ पड़ता है, दौड़ पड़ा। She was not even looking back to see where he was, और उसने तो यहाँ तक पीछे मुड़कर भी नहीं देखा कि वो लड़का है कहाँ पर, कहाँ पर था, कि वो उसके पीछे आ रहा था कि नहीं आ रहा था। तो ये था डियर स्टूडेंट आपका पार्ट वन, ठीक है।